जो शिवरात्री के दिन मेरे मंदर में दिया लगाएगा या बेल पत्री के पेड़ के नीचे जो दीप प्रजलित करेगा उसके घर में लच्छमि सदा के लिए विराजमान रहेगी संग जीवन में अगर बहुत तकलीफ है बहुत कश्ट है आपको पहले भी कहा फिर कहते हैं पनात्री पड़ेगी जो माग महिने में शिवरात्री पड़ती है उससे भी प्रबल शिवरात्री ये शिवरात्री इनिस उनिस वर्ष के दो बार गेब करने के बाद 183 वर्ष के बाद आएगा और 183 वर्ष के बाद फिर इसमें की शिवरात्री प्राप्त होगी और 183 वर्ष किस ने देखे कौन ने देखे और निवेदन करूँगा अगर जिन्दगी में थोड़ी सी तकलीफ है दुख है कश्ट है परेशानी है तो उस शिवरात्री को हाथ से मत जाने दो पर आपको पहले भी कहा कि क्या क्या वस्तू भगवान शंकर को हम रात्री के समय पर चड़ा दें जिससे हमारा रोग समाप तो हो जाए हमारी बिमारी समाप तो हो जाए हमारे जीवन में सुक समर्धी लच्मी आजाए वो समर्पन का भाव और शिवरात्री आने में देरी है और आपके जीवन में बहुत कष्ट है महराज़, पाच कमल गटे, पाच बेल पत्र, तांबे के लोटे में जल भर कर रख लीजिए सीधे हाथ पर उस कलश को रखो जिसमें पाच कमल गटे और पाच बेल पत्र रखी है श्री शिवाय नमस्तु भ्यम शिव महा पुराण का मूल मंत्र जैसे भागवत का मूल मंत्र है ओम नमो भगवते वासु देगा शिव महा पुरान का मूल मंत्र है श्री शिवाय नमस्तु भ्यम इस मंत्र का पांच बार इस्त्मर्ण करकर आपको जो तकलीफ है उसको हिरदय चित्य से धरकर मस्तक से कलश को लगा कर किसी एकांतेश्वर महादेव उपर एकांतेश्वर महादेव मतलब अपने गाउं से नगर से शहर से जो बहार खेडे में हो बिल्कुल बहार जिस शिवलिंग पर कोई पूजन करने ना जाता हो एकान तो मैं बेटे हो जंगल मैं बेटे हो कहीं किसी विरप्छ के नीचे बिराज मान हो ऐसे एकान तीश्वर महादेव उपर अपनी कामना करकर वो जल समर्पित कर दो एक बेल पत्र एक कमलगटा उठा कर अपने घर पर ले कर जाओ जो तकलीफ बहुत जादा हो रही है पांच दिन में आपको मालूम पड़ जाएगा पांच दिन में अंतरा जाएगा शिव का अनुमोदन करो शंकर का इसमर्ण करो महाराज ये अश्विन का जो अधिकमा से 183 वर्ष के बाद बापिस आएगा योग ये योग पहले मिल जाता 19 वर्ष में पर अब मिलेगा 183 वर्ष किनी माता जी का एक प्रिष्ण था वो ध्यान में नहीं आ रहा है वो कहां से थी कि उन्हेंने एक प्रिष्ण किया था वाटस आप पर लिखा हुआ आया था कि उनके घर में कोई बहुत जादा बिमार पड़ा हुआ है और बहुत बुजूर गए लगवग लगवग 95 साल की है और शरीर गल गया शरीर में अब कीड़े पड़े है सिष्टर को बलाते हैं, डॉक्तर को बलाते हैं तब उनको साब करते हैं इतना गल्च होगा उसके लिए क्या करना चाहिए एक निवेदन करूंगा एक भगोनी में गेहूं रख लीजिए पात्र में गेहूं जो बहुत बुजुर्ग हो चुकी है कीड़े पड़ रहा हैं सरीर में आपने एका दशी दे दी गीता जी करवा दी पाट करवा दिया गौ तीन उंगलियां उस गेहूं में डालकर उनका नाम और गोत्र बोलकर वो गेहूं गाय को खिला दीजिए पात्र किसी गरीबड़े को भिच्चुक को दे दीजिए महाराज तीन या चार दिन में मुक्च प्राप्त हो जाता है इतनी अगर भोग रही हैं तो कर सकते हैं इतन खाल टपक टपक कर गिर रही है तो उनकी मुक्ति हो उनका मौक्च हो आज माता जी कर रही थी कि हमने गीता जी सुना दी पाट कर दिया सब कुछ कर दिया गवदान करा दिया सब करा दिया पर मुक्ति ने शिवक का हो शंकर को मेरे बावा विश्वनात का स्मर्ण करो पिन निवेदन करूंगा ब्रह्मा ब्रह्म लोक में रहते हैं भगवान विश्णु बेकुंथ में रहते हैं मर्तिव लोक का अगर कोई देव है तो वो महादेव है प्रत्वी का अगर कोई देवता है तो वो देव अधिदेव महादेव है पर हमारी आदत है हम पडोस की काकी आती है तो उसको प्रणाम करते हैं, मासी सास आती है तो उसको नमन करते हैं, चाची सास आती है तो उसको नमन करते हैं, और घर में सास बेठी रहती है, उसको कभी नमन नहीं करते हैं, आदत है ना हमारी, दूसरों को तो हम प्रणाम कर लेंगे, पर घर की सास को नमन नहीं कर पते उसी तरह हम भगवान विष्णू का इसमन कर रहे हैं ब्रह्मा का इसमन कर रहे हैं सारे तेती स्कौटी देवताओं का इसमन कर रहे हैं पर भू लोक का इस देव अधिदेव महादेव का हम कितना इसमन कर रहे हैं हम तो भगवान संकर के मंदर में भी जाते हैं तो छल कर पानी दूसरे का पानी दूसरे का मंदिर भी दूसरे आगर संकर को जल चड़ाना है तो घर से लेकर जा लोटा भी घर से लेकर जा और अगर मंदिर का पानी लिया है तो एक रुपे लोटे का किराया और एक रुपे जो लाइट जली पानी भरा जिस पुजारी ने उसका दो रुपिया दान पेटी में डाल तब जाकर तो संकर को पानी चड़ाएगी तब संकर उस जल को सिकार करता किसी की लगी लगाई धाली मिल जा पूजन की और तुम सिर्फ पर पल्लू लेकर कुंकु चाबल रोली बोली सब चड़ा तो और विचारी वो बात में आये तो देखे तो यह सब सा तो क्या भगवान स्विकार करेगा भगवान इससा स्विकार नहीं करे फेनी बेदाने बरस कल वगवाली चुराय से वमारी स्विकार के कोई बेहन जी आई थी 33 माल पूह लेकर कई गुरू जी संकल्प करादो हमने का पानी लाओ तो के तुमारे नहीं है हमने का हमारे इंत पूंवा है यह जाओ घावल लाओ तो कि गुरू जी पूजन मंडप में होंगा चावल जर कितनी बार भागवत सुनी राजा बली के दरवाजे पर बामन भगवान खड़े हैं राजा बली बामन भगवान से कहता है प्रभू आपके एक हाथ में छत्र है दूसरे हाथ में कमंडल है तो राजा बली कहता है आपके कमंडल का जल दे दो मैं संकल्प छोड़ देता हूं ब मेरे कमंडल का जल लेकर तू संकल्प छोड़ेगा तो वो संकल्प मन नहीं होगा तुझे स्विकृत नहीं होगा किसी की लगी लगाई थाली में से कुंकु चावल चड़ा दोगे तो कुछ मिलना है क्या अरे बोलो तो विश्णु पुरान में तो यहां तक लिखा है कि किसी का लगा हुआ दिया किसी का दिया मंदिर के अंदर रखा था तुमने अपना डबा खोल कर बत्ती निकाल कर उसके दिये में रखकर जला दी और सोच दिये कि मैंने खूब बड़ा काम कर दिया तो उसका तो फली नहीं मिला विश्णु पुरान कर रही है खुद का दिया तो जला ओ दूसरे के रखे हुए दिये में पचास बार बाती जला कर आना उसका कोई फल नहीं मिलने वाला उसका कोई फल नहीं हमारा खुद का जल लेकर जाओगे खुद का लोटा लेकर जाओगे तो यहां तो सुयम भागवत कर रही है राजा बली के सामने बामन भगवान करते है राजन तेरे कमंडल को लेकर आ उससे संकल्प छोड़ अगर मेरे जल का संकल्प छोड़ेगा तो उसका कोई फल नहीं मिलने वाला, राजा बली अंदर गया जाकर भी उसने कर्म बेकार कर दिया, राजा बली ने क्या, कमंडल लाना था खुद का उठा लाया सुकराचार जी का सुकराचार जी का कमंडल उठा कर लाया इसलिए सुकराचार जी कमंडल के अंदर जाकर बेड़ गए, एक आँख लगा कर देखते रहे, जल बाहर नहीं निकल ने दिया सुकराचार जी ने, कि मेरे कमंडल का जल केसे निकल जाए भला फिर भी राजा नहीं माना, तब एक कुसा खीच कर, उसकी टोटी में दी तो सुकराचार जी के आँख थोट गए, सुकराचार जी ने का, राजा बली, तु जान नहीं पाया, मेरे कमंडल का जल लेकर गया, और मेरी आँख थोटी है, मैं तुझे श्राब देता हूँ, कि तु सत्ता से भीन हो जाएगा, राजा बली की पूरी सत्ता चली गई, पूरी सत्ता मात्र कमंडल के जल के करण चली गई, तो आप जगर दान करने जा रहे हो, आप तन्या दान करने जा रहे हो, आप गवदान करने जा रहे हो, आप भस्त्र दान करने जा रहे हो, आप माल्कुयका दान करने जा रहे हो, आप स्व घरों में छुड़वाया घर के अंदर और 15 अक्टुम्बर को जो शिवरात्री का उस्तव रात्री को 9 बच कर 20 मिनिट से 10 बच कर 20 मिनिट पर इसी टीवी चैनल पर जो हम कराएंगे उसका संकल्प आप अपने घर में बेट कर छोड़ना यहां नहीं अपने घर में और अगर कोई यहां आता भी है तो साथ में पानी की बोटल लाओ चावल लाओ पूजा की ठाली लाओ फिर बेट हो अपना संकल्प अपना होना जो उसका फल हज्जारों गुना प्राप्त होता है दूसरे का जल दूसरे का चावल स्विकार कर लिया उससे फल की कामना नहीं ह मिलता है भले चार घंटे तक तुम धोलक बजा बजा के गातांबा काहंदा में ता तो धरा पाणी और नीनाय भोला नवा के रहूंगी बोले को अपना बना के रहूंगी संकर भगवान भी बोले पूरी राध गाय तो भी नहीं हाओं में तो जाए को है बोला ना शिब को म बनाने के लिए बहुत साधना करने की भी ज़रुवत नहीं है शंकर तो कहते हैं तीन बार ताली बजा दो बंबं बोल दो उतने में भी राजियों पानी नीवी चड़ाय चलेगा ताली नीवी बजाय चलेगा बंबं नीवी बोला चलेगा शंकर का शिव महा पुरान की कता कहती है इतना भी ना बने तो मेरे मंदिर के सामने से निकल कर चले जा उतने में भी कल्यान कर दूँगा ये भी ना बने तो मेरे मंदिर का शिखर देख ले शिखर दर्शनम सर्व पाप नाशनम मात्र शिखर का दर्शन कर लेने पर भी मैं तेरे पाप छिण कर देता हूँ समाप्त कर देता हूँ तेरी जिन्दगी खुशियों से बाद शिव करें उतने में भी संतुष्टी उतने में भी संतुष्टी शंकर का अनमोधन करने वाला शिव का समरन करने वाला तुक अगर मालूम पड़े प्रारब्द के कारण कोई कर्म के कारण हमें मिल भी रहा है तो वो समाप तो होगा और बाबा से कहते रहे ना बोला सब दुख काटो मारा बाबा बस करपा करकर मेरे दुखों को काटी बाबा बोले शिव उस बुजुर्ग से कहते हैं तुम्हें कर्म का भोग भोग ना पड़े बाबा ये कर्म का भोग मनुष्य क्यों भोगता है संकर करते हैं पूर्व में जो करकर आयो उसके अनुसार फल मिलता अभी दो दिन पहले की कथा याद करो कथा में कहा था खूब भगवान ने धन दे दिया जिसके घर में ददस नोकर लगे और घर का मालिक इतना चड़ा पहन का टीसट पहन कर कुट्टे को छीची करा रहा कता मैं कहा था कि नहीं कहा था तो किसी ने प्रिश्न किया था गुर्देव इनके घर में ददस नोकर लगे इनके घर के बच्चों को तो नोकरानिया पाल रहें, दासिया पाल रहें और सेड जी अच्छा चड़ा पेन के, टीसट पेन के कुट्टे को चीची करा रहा, तो ये कहीं लिखा है? अरे गरुण पुणान ठाकर देखो न, ये भी कर्म का भोग है कि तेरे घर में दस नोकर काम कर रहे हैं और कुट्टे को चीची मॉर्निंग बाक में तू करा रहा है तुमने भी देखा होगा रहे हैं, जितने लोग टीवी पे घता सुन रहा है सही बताओ इमानदारी से, अपनी अपनी स्विक्रती बेजना हो वाटसअप पे जरूए हमें ये समझ में नहीं है कि ये कुट्टे को गुमा रहा है कि कुट्टा इसे गुमा रहा है तो इदर जाए उदर जाए उदर जाए इसली निवेदन मत बुरे करम कर बंदे बरना बच्च ताएगा भगवान की आँखों से तू बच नहीं पाएगा करम का भोग भोगना पड़सी पड़ेगा चाहे रोके भोगो चाहे हसके दो इसली निवेदन ने खो बढ़िया चका चक खाओ पियो मोच करो जिन्दगी अलमस्त जीओ कितनी भी जिन्दगी में दुखाए रोना नहीं सुखी रहना मुस्कुराते रहो क्योंकि आखरी में जो फोटो टंगेगा वो तो मुस्कुराने वाला ही टंगेगा तुम बले जिन्दगी रोके निकाए फोटो में तो तुम इस्माइल देते ही मिलोगे माला टंगी रहेगी मुस्कुराते रहो जित्तो के घर भी जाके देखो के तुम बले जिन्दगी कितनी भी रोके निकाए चित्त व्रत्ती को लगाओ भजन में किर्तन में समर्ण में जितना समय गया जाने दो जो बचा उसको संकर में लगा दो शिव में लगा दो माराध कर्म का भोग भोगना है गती प्रारब्द की दूसरी जो प्रारब्द की गती है उसको कहा तीवर प्रारब्द इसके भोग को अगर तुम भोग रहे हो दुख आया है तो संत सत्गुरु की शर्ण में जाकर कहो दुख मिटेगा तीसरा है तीवर तम प्रारब्द इस प्रारब्द में अगर बहुत ज काम करो एकान तुमें बेट कर शिव का इस्मर्ण करिए शंकर का बजा अब बटकेश्वर महादेओ और पिपलेश्वर महादेओ पिपलेश्वर महादेओ जिस जगहा पर ददीची रिशी की धर्म पतनी सुवार्च के सम्मुक में ददीची रिशी के प्राण देवता ले लेते हैं अस्तियों का कंकाल हो जाते हैं ददीची बाबा उनकी धर्म पतनी रोती हुई अपने पेट पर पत्थर मारती है गर्ब को नश्ट करने के लिए वहाँ शंकर भगवान प्रगठ होते हैं पीपल के पेड़ के नीचे शिवजी का नाम पिपलेश्वर महादे हुआ जो बालक पीपल के पेड़ के नीचे जन्मा उसका नाम पिपलाद हुआ दो महादेव अपनी पुस्तिका में लिख कर रख लो एक बट के इश्वर महादेव और एक पिपले इश्वर महादेव आदालत में कोई कारवई चल रही है आदालत में कोई केश चल रहा है आदालत में कोई बात चल रही है नहीं जीत मिल रही नहीं विजय मिल रही हार गए पेड़ के नीचे बालू मिट्टी का मिट्टी का शिविलिंग बनाकर उसकी पूजन करो पूजन अर्चना करकर दही तीन चम्मच नाम लेकर चड़ाओ जिसके साथ केश चल रहा है और तीन चम्मच दही चड़ाकर उस दही को उठा लो और रुमाल पर उसके चापे लगा लो सफेद रुमाल पर भगवान चंकर की पूजा अर्चना करकर जल में विशर जन कर दो बटकेश्वर महादेव का नाम लेकर और उस रुमाल को घड़ी बना कर रख लो अगली पैसी जब हो उसको साथ लेकर जाओ कि इस जल्दी निप्टेगा विजय प्राप्त होगी मात्र तीन सों मार करिए बटकेश्वर का इसमर्ण उसी तरह पिपलेश्वर महादेव कितने भी बड़ी जिंदगी में रोग हो चाए कैंसर जैसा हो लीवर हो किड़नी हो कितना भी बड़ा रोग हो भगवान पिपलेश्वर महादेव का इसमर्ण करिए पिपल के पेड के नीचे संकर भगवान के शिवलिंग का निर्मान करकर उसकी पूजन अर्चना करिए उस पर शहेच चड़ाई पिपल का व्रक्ष आउले का व्रक्ष शमी का व्रक्ष, बेलपत्र का व्रक्ष, ये ओशधी पूर्ण है महाराज। डाक्टर ने कह दिया डाइले से स्कराना जरूरी है, तो एक बार इस्ष्यू महापुरान का उपाई जरूर करना, डाइले से स्कराने से पहले, पाच छोटे छोटे पीपल के पत्ते लेना, संकर जी का शिवलिंग का निर्मान पीपल के पेड के नीचे करना, मट्टी का पार्थी शिवलिंग, निर्मान करकर उसकी पूजन करकर बेलपत्री पाच चड़ा कर, पाँच पीपल के पत्ते, पाँच शमी के पत्ते शंकर पर चड़ा देना आरती पूजन करना, शमी का पत्ता बेल पत्तर छोड़कर पाँच पीपल के पत्ते उठा लेना जिस व्यक्ति को डाइलेसेस का बोला है उस व्यक्ति को पाचो पत्ते पीस कर छान कर पिला देना तीन दिन बाद फिर जाकर डाक्टर को चेक करवाना डाक्टर डाइलेसेस का मना कर देगा लीवर किडिनी अपना काम करना प्रारम कर देगा पिपलेश्वर महादेव की पूजन पिपल के पत्ते की आउशधी जीवन का सुख दे जाए कोई पिपलेश्वर महादेव सहज नहीं है महाराच कितना विचित्र वर्णा ने प्रेक्टिकल जरूर करना सी और वाला महाराज कहीं जूट तो नहीं बोल रहा और वाटसब पे लिकर भी वेजना करा की नहीं करा क्योंकि शिम महापुरान की लेखनी है बेदव्याज जी महाराज वर्णन करे गलत नहीं कर से किसी को बहुत खुन निकल रहा बहुत एक्षिनेंट हो गया खुन पर खुन निकल रहा उसको अगर होश है और वो होश में है तो पाँच पीपल के पत्ते किसी भी विरक्ष के तोड़ कर पिपलेश्वर महादेव का नाम लगकर उसको खिला दो चबा चबा कर उसी समय खुन निकलना बंद हो जाए रतबन पिपलेश्वर महादेव का मात्र इसमर्ण ही सुख दे जाता है आनंद की अनुभूती करा देता है मात्र पिपलेश्वर महादेव बहुत बड़ा आपरिश्वर कराने जा रहे हो तो उसके पंद्रा दिन पहले पिपलेश्वर महादेव का पूजन करकर अर्चना करकर भगवान शिव का इसमर्ण करकर पिपल के पत्ते की माला बनाकर हनवान जी को चड़ाकर फिर आपरिशन के लिए जाओ जिससे दोसरी बार आपरिशन की जरुवत ना पड़े शरीर का जिसका आपरिशन है वो अच्छा हो जाए सरिष्ट विपलेश्वरमाद भगवान